Hello everyone, मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ इस चैनल पर, मैंना नाम है तिनेश सेनी, Founder and CEO of Psychology Wellness Private Limited और आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को बहुत बड़ी खुशखवरी देने वाला हूँ This video is specially for all the people who are from psychology field or background DSSB, मतलब कि Delhi Subordinate Service Selection Board ने एक notification जारी किया है counselor post की vacancy के लिए जिहां दोस्तों DSSB द्वारा counselor की vacancies निकाली गई है ये vacancy department of women and child development की तरफ से निकली हुई है DSSB की नई notification जो के 12.05.2021 को आई है counselor vacancy के लिए specially government department है और आप इसे भर सकते हैं वीडियो को last तक जरूर देखे ताके आप कोई भी चीज मिश ना करें और आप हर चीज के बारे में जानकारी ले सकें कि किस तरीके से ये vacancy को आप भर पाएंगे और क्या-क्या eligibility criteria है हर चीज को जानिए वीडियो को अंतक देखिए और बहुत सारी knowledge अपने पास लेके जाए और जानिए किस तरीके से आप इस तरीके की notifications को प्राप्त कर सकते हैं regular basis पे किस तरीके से आप जो भी नई vacancy आती है उसको सबसे पहले अपने पास प्राप्त कर सकते हैं वो भी आप जानिए इस वीडियो के अंत में टोटल नंबर ऑफ विकेंशी पचास निकले हैं दोस्तों तो चलिए आप सभी को इस जॉब से रिलेटेट कुछ इंपॉर्टन जानकारी देता हूं इस जॉब के लिए eligibility है bachelor degree in psychology या applied psychology और उसी के साथ post graduate diploma in counseling psychology with one year of work experience with clinical psychologist या फिर कोई organization हो organization working in the field of mental health drug addiction center हो या psychiatry ward हो in any hospital और क्लिनिक या फिर आपके पास हो आपकी master degree in psychology या clinical psychology या applied psychology from a recognized university या institution तो ये eligibility के बारे में हमने बात की और अभी हम और भी जानेंगे इसके बारे में अगर आपने master's की है तो भी आप apply कर सकते हैं और अगर आपने बस bachelor की है तो फिर उसके साथ diploma और एक साल का experience होना चाहिए इस post के लिए desirable MPhil in clinical psychology है अब बात करते हैं salary की तो इस post की salary है 9300 से लेके 34800 तक plus में जो आपको grade पे मिलेगा वो भी 4200 का application open हो रही है 25 में 2021 से और last date है 24 जून 2021 और सबसे important बात इस post की application बस online ही accept होगी बाकी किसी medium से apply किया तो reject हो सकती है इस बात का जरूर ध्यान रखें description box में notification का pdf format डाल दिया है और website link भी डाल दिया है जाके check कर लीजिए और 25 तारिक को इसे जरूर भरिए age limit के बारे में आपको भता दूँ 30 साल इसकी age limit है अगर आपको ये वीडियो useful लगी तो इसको like जरूर करें शेर करें अपने सारे psychology वाले दोस्तों के साथ और अगर आपको ऐसी ही useful वीडियो देखनी है तो जरूर subscribe करें हमारा channel और इसको bell icon को दबाना ना भूले शेर करें ये वीडियो हर अपने psychology वाले दोस्तों के साथ ताके वो भी इस नई विकेंसी नई notification के बारे में जान पाए और इसे time से भर पाए अपने सारे psychology वाले groups में भी इसे शेर करें ताके उन सभी के सामने आपकी एक बहतरी चवी बने के आप updated रहते हैं आपके पास सार अपडेटिड नोटिफिकेशन रहती हैं हमारे चैनल को लाइक करने के लिए और हमें बहुत सारा प्यार देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद